हेलो फ्रेंज आज हम बनाएंगे खटा मेटा स्वादिष्ट अचार नीम्बू मिर्ची का अचार आज हम बनाने वाले हैं तो बिना किसी देजी के शुरू करते हैं आज की रेसिपि लिए फ्रेंच शुरू करते हैं तो मिर्ची का अच्छार बनाने के लिए मैंने यहां पर नीमु ले रखा है और मैंने यहां पर ढ़िए साइट में गुर्ड ले रखा है यह देखिए मिर्ची हमारे कैसी है यहां पर तो अब हमने टराई में यहां तो अब हमने गयस पर यहां पर पैंड़ रख दिया है गरम होने के लिए कड़ाए गरम होने के बात मैं डलूंगे समफ यह कतोरी समफ डाल देंगे इसको हम ड्राय रोस्ट कर लेंगे से अच्छा इसको बूंड लेना है धीमी आंज पर अच्छे सी इसको फ्राइ कर लेंगे जब तक इसका जो कलर है तो थोड़ा सा ब्राउनी ही हो जाता तब हमने इसको अच्छी से ड्राइरोस्ट कर लिया है इसको आप निकाल लेते हैं कि में मेथि के दाने के धाने भीड्रायर रोस्ट कर लेंगे अच्छी से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा ही भूनना है इसको मेथि को हम जादा नहीं भूनेंगे जादा भून गया है तो यह इसमें जो है वो मिक्से ? ब्र Leon भूनना है अब विंहाए हुद्य草स्ट कर लेन वे अब हमारा अच्छे से ड्राय रोस्ट हो चुका है अब हम इसको भी प्लेत में निकालें लेते हैं में ड्राइब दोद के अधिक बाफ नहीं निकल रहां है तब तक हम इसको अधि कर लेंगे तेल जाए वह बहुत जैसे गरम रहना चाहिए हमारा तो अब हम इसको थंडा होने के लिए साइड में लग देते हैं फिर बात में इसको मिकसी में लगा कि इसका थोड़ा सा पेस्ट बना लेंगे हम तब तक हम यहां पर मेर्ची और जो लिम्बू है उसको काट के ले ले लि जो मसाला है वो मेर्ची के अंदर भी चला जाएगा तो इस पर्ची से हम कट कर लेंगे बीट से तो अब यह जो सारी मेर्ची हैं उनको काट के ले लेते हैं यहां पर देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो तेल से जो है वह थुआ निखल रहा है इस टेल को हम कर अब हम क्या करेंगे तेल को थंडा कर लेंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स सारे मीर्ची काट के ले लिये हैं अब हम काट के ले लेते हैं नेबू निपहाँ क कैसे दे पहलाई है डियां इसको बीच दे लिए और यह बेंदी और आठ़ू चैनल कुछ शोटी पिससमें तो यहां पर देखे फ्रेंड्स निम्बू भी हमने चोटे चोटे पीसेस में काट के लिया है और मेर्ची भी काट लिया है जो हमने आप पे मसाले जो ड्राय रोस्ट के थे उसको भी यह थंडा हो चुका अच्छे से अगर हम इसको मिक्से में लगा लेते हैं और दर-दर पी इसके एक पीसिल लेंगे ऐसे हैं जो हम पीसे पीशिंन पारां शब्लो के दिग काट क्णूत तो अब आम इसके अंदर एक कटोरी हम दलेंंगे अब हम इसके अंदर एक टोरी हल्दी भी डाल देंगे अब जो हमने मसाला डाला था वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे अब हम इसके अंदर पीला मूम डाल देंगे अब हम इसके अंदर राय डाल देंगे अब हम इसके अंदर एक कटोली लाल मिच पॉडर डाल देंगे घर का बनावा लाल मिच पॉडर डाल देंगे इसके अंदर अब हम इने हाथों से मिक्स कर लेते हैं वह हमें मिर्ची और नेमू में लगना चाहिए इसके मिक्स कर लेंगे तो यह दिके अब इनदर गोलड डाल दूंगा इसको वह अच् ai से मिक्स कर लेंगे अब हम यहां पेक प्लस्टिक के बर्णी में इसको षब या शाल गड़े लेंगे अब मैं इसकेन्दे डाल दोंगी ही 600'm, फर्टी चम्मच बर हम इसके उतर हें डाल देँगे अब इसके अंदर डाल लेंगे लाल मिछ पाॉडर अब इसके अंदर डूंगे हल्दी 1 tsp हल्दी दाल देंगे अब हम इसको तेल में अच्छा से मिक्स कर लेंगे अब यह तेल में इसके अंदर डाल दोंगी तो यहां पर अच्छा से साघने से डाल देंगे तेल तो हमने आपे तेल डाल दिये हैं और यहीं पर बस हमारे बंद के अचार जो खटा मिटा अचार है वो बंद के रेडिस हो जाता है यह देखिए बिल्कुल टेस्टी है आप इसको अराम से दो तिन साल के लिए स्टोड़ करके रख सकते हैं चाहे तो कांच के बरतन में भी रख सकते हैं इसको स्टोर करकर वो जादा बहता रहता है तो यह देखिए हमारा कठा मिठा अचार बनके रेडि हो चुका है और अब हम इसको लास्त में अच्छे से मिक्स करकर रख देंगे स्टोर होने के लिए तो यह अच्छे से बनके रेडि हो जाएगा तो आई होप फ्रेंड्स आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वी कुल अच्छा लगा हो जैएगे चला करा झाम हो तो मुल्गा है लगा हो झाएगा हो पुल वीडियो अच्छा लेग़चा लगा हो आजे स्टोर हो जाएगा हुआ ह।